स्टार्ट अप्स ने कम तजुर्बे पर मोटी सालरी और धेरो सुविधाएं दे कर यंगर जेनरेशन को अपनी और बड़े पैमाने पर खींचा था पर अब बड़ती छंटनियों के बाद स्टार्ट अप्से मोख भंग हो रहा है टालेंट रिवर्सल के इस ट्रेंड से उन कमपनियों ने रहत की सांस ली है जिनके यहां से बड़े पैमाने पर लोग अच्छी सालरी के नाम पर स्टार्ट अप्स में जा रहे थे Human Resource Consultancy Firms की माने तो स्टार्ट अप में गए टालेंट की अब घर वापसी हो रही है TCS, Infosys, Vipro, HCL जैसी कमपनियों से गया हुआ टालेंट वापस लौट रहा है जानकारों की माने तो 40 से 50 परसन लोग जो स्टार्ट अप्स छोड़ रहे हैं उन्हें IT कमपनिया, इनोवेशन सेंटर्स और दूसरी कंसल्टेंसी फर्म्स नौकरियों पर रख रहे हैं स्टार्ट अप्स में चंटनी के इस महौल से फिर से टिकाऊ नौकरी और बड़े ब्राइंट याद आ रहे हैं दरसल बीते चार-पान साल में आये स्टार्ट अप बूम में मोटी सालरी वाली खूब नौकरी आए जिससे कम तुजुर्बे पर भी अच्छी सालरी मिलने का ट्रेंड सा बन गया इसका असर बड़ी IT कंपनियों पर दिखा मार्च दिमाही के IT कंपनियों के अट्रिशन के आंकडों को देखे तो लंबे समय बाद इंडस्ट्री में अट्रिशन यानि नौकरी छोड़ने का इतना बड़ा ट्रेंड दिखा जैसे कि Infosys में करीबन 28 फीस दी, Tech Mahindra में 24 फीस दी, Vipro में भी करीब 24 फीस दी और HCL में करीब 22 फीस दी जबकि TCS में 17 फीस दी से ज्यादा अट्रिशन रहा इसका प्रभाव लगभग 4-6 महीने तक मार्केट में रहेगा और बड़ी IT कंपनीज के अट्रिशन में 5% तक अट्रिशन में कमी आने के पूरी संभावना है देश में IT और Business Process Management में करीब 51 लाख नौकरियां है जिसमें से करीब 4.5 लाख नौकरियां स्टार्टप्स में है इस साल जनवरी से अब तक स्टार्टप्स में करीब 6,000 नौकरियां गई है जबकि दुनिया भर में ब्याजदरों के महेंगे होने के संकीतों के साथ फंडिंग की किल्लत आगे और बढ़ सकती है ऐसे में कम्पनियों पर लागत घटाने का दबाब बढ़ रहा है स्टॉक मार्केट की तरह जानकर बताते हैं कि स्टार्टप एको सिस्टम में भी करेक्शन की जरूरत थी कोविट के दरान फंडिंग बहुत ज्यादा थी कुछ ऐसे आइडियास थे जिनकी वज़ा से बहुत से लोग हायर हुए थे लेकिन अब सब ना ही वैलुएशन को मीट कर पाए और ना ही मार्केट में उतनी फंडिंग अवेलिबल है इस वज़ा से बहुत से लोगों ने नौक्रियाक होई हैं जिसका फायदा बड़ी IT कंपनीज को मिला है